The most urgent decisions are rarely the most important ones. President Dwight D Eisenhower जिन्होंने ये बात कही और उन्होंने एक मॉडल भी हमको दिया आइज़नहावर मैट्रिक्स। तो decision making बहुत इंपॉर्टेंट प्रोफेशनल और पर्सनल लाइफ में, और कई बार हम लोग डिसीजन लेने में चूक जाते हैं, डिले कर देते हैं और उसका रिजल्ट वैसा नहीं मिलता है जैसा हम सोच के बैठे होते हैं। और लाइफ में decisions are the most important activity और द प्रोसेस जिससे हमको गुजर के जाना होता है। तो इस इंपॉर्टेंट चीज़ के ऊपर Mikael Krogerus और Roman Tschäppeler ने बहुत ही अच्छी बुक लिखी, जिसके अंदर उन्होंने 50 मॉडल्स भी दिए कि कहाँ कहाँ पे कैसे वो मॉडल्स हमको decision making में हेल्प करते हैं। और इस बुक का नाम था the decision book. और decision book है जिसमें 50 मॉडल्स हैं स्ट्रेटेजिक थिंकिंग के। और इस बुक के अंदर जो इन दोनों ने मॉडल दिए वो तो इम्पोर्टेंट है ही हैं, पर उसके साथ साथ जिन सिचुएशंस में हम इन decision making में चूकते हैं वो भी उन्होंने बहुत अच्छे से बताया। और लाइफ के चार ऐसे फेसेस जिनमें हमें decision making की ज़रूरत होती है कि how to improve your own self और how to understand your self, कि खुद को कैसे हम पूरे तरीके से जानें। और तीसरा how to understand others better, और द फोर्थ वन है इम्प्रूव अदर्स। तो जो लोग टीम लीडिंग फेस में हैं उनके लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इन चारों सेगमेंट को जब हम देखते हैं तो ये किताब उन लोगों के लिए भी है जो लोग अपने अंदर इम्प्रूवमेंट चाहते हैं और इसको सेल्फ हेल्प की तरह लेते हुए इसके बताए हुए मॉडल्स के ऊपर खुद को रखते हुए डिसीजंस को ले सकते हैं। दूसरा, उन लोगों के लिए भी ये बहुत किताब हेल्प करेगी जो लोग business coach हैं या life coach हैं या मैनेजरियल पोजीशन पे हैं या एंटरप्रेन्योर हैं, उनके लिए भी ये बहुत हेल्पफुल बुक है, जहां वो इन मॉडल्स को सामने वाले पे यूज़ करते हुए उनको एक डायरेक्शन दे सकते हैं, decision making में हेल्प कर सकते हैं और वो उनकी लाइफ के अंदर कहीं ना कहीं इम्प्रूवमेंट लेके आ सकते हैं। तो जब हम इन चार फेसेस को समझते हैं तो पहला फेस है जहां पर उन्होंने मॉडल्स दिए हैं इम्प्रूव योरसेल्फ। तो इसमें पहला मॉडल बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये जहां उन्होंने बात की कि हर अर्जेंट डिसीजन इंपॉर्टेंट नहीं होता है, उसके लिए चार क्वाड्रेंट्स में इसको डिवाइड करते हुए उन्होंने आइज़नहावर मैट्रिक्स हमें दिया है, जिसके अंदर हम प्रायोरिटाइज कर सकते हैं कि कौन सा काम ऐसा है जिसको हमें अपने लिए रखना है और कौन सा ऐसा काम है जिसको हमें डेलीगेट करना है और कौन सा है जिसको हमको पहले करना चाहिए। तो टाइम को लेके प्रायोरिटाइजेशन और प्रायोरिटाइजेशन के साथ में टाइम की इम्पोर्टेंस को बताते हुए ये पर्टिकुलर मॉडल बहुत हेल्प करता है। नेक्स्ट एक और मॉडल स्वॉट एनालिसिस जो ऑर्गेनाइजेशंस को भी हेल्प करता है खुद के अंदर इम्प्रूव करने के लिए, जो भी थ्रेट्स हैं, जो भी वीकनेसेस हैं, उनको कैसे दूर किया जा सकता है। और इस मॉडल को, स्वॉट एनालिसिस को जब मैं अपनी ट्रेनिंग में करता रहा हूँ, उसमें मैं हमेशा चाहता हूँ कि पार्टिसिपेंट अपने आप से स्टार्ट करें इसको बनाना। पर मैंने देखा है कि मोस्टली जो पार्टिसिपेंट्स स्ट्रेंथ से स्टार्ट करते हैं और जब वो स्ट्रेंथ से स्टार्ट करते हैं तो थ्रेट तक पहुँचते पहुँचते उनके पास कोई थ्रेट उनको लगता है कि है ही नहीं है। मैं उनको बताता हूँ कि नहीं, आप थ्रेट से स्टार्ट करिए, आप अपनी लाइफ के थ्रेट्स या ऑर्गेनाइजेशन के, के थ्रेट से स्टार्ट करिए। तब हम ये देखते हैं कि थ्रेट्स के बाद में जब वो अब अपने अपॉर्चुनिटीज़, वीकनेसेस और स्ट्रेंथ्स को देखते हैं तो उनका नज़रिया बिल्कुल अलग हो जाता है। वहाँ पे उनके अंदर इम्प्रूवमेंट के चांसेस उतने ही बढ़ जाते हैं। तो यहाँ पे भी खुद के लिए डिसीजन लेना या ऑर्गेनाइजेशन को एज ए इंडिविजुअल मानते हुए उसके अंदर इम्प्रूवमेंट करने के लिए हमें इस मॉडल की ज़रूरत होती है। इस तरीके से उन्होंने कई मॉडल दिए हैं। बीसीजी मॉडल, हम लोग cash cows, stars, question marks और डॉग्स के क्वाड्रेंट्स बना के उसके हिसाब से उसको देखा जाता है और इन्वेस्टमेंट्स और उसके रिजल्ट्स को हम लोग इसमें इवेल्युएट कर सकते हैं। एक और जो मेरे लिए बड़ा अच्छा सा मॉडल था वो जिसको हम लोग अपने गोल सेटिंग के लिए यूज़ करते हैं या कर सकते हैं, क्योंकि वहाँ पे गोल सेट करते हुए डिसीज़न लेना बड़ा क्रिटिकल होता है और हमको खुद को कई बार आइडिया नहीं होता है कि हमारा गोल्स क्या है लाइफ के, किसी प्रोफेशन के या किसी भी business के। तो जब हम वो सेट करने में कामयाब हो जाते हैं तभी हम एक अच्छा डिसीज़न उस डायरेक्शन में ले पाते हैं। तो ऐसा ही मॉडल जो द जॉन वाइटमोर मॉडल है, जिसके अंदर इसको हम लोग स्मार्ट <clears throat> गोल सेटिंग कहते हैं, लेकिन इसमें स्मार्ट के साथ में प्योर और क्लियर भी होना चाहिए। तो जहाँ हम लोग स्मार्ट से समझते हैं कि स्पेसिफिक होना चाहिए, मेजरेबल होना चाहिए, अटेनेबल होना चाहिए, रियलिस्टिक होना चाहिए और टाइम बाउंड भी होना चाहिए। वहीं उसके साथ में ये प्योर भी होना चाहिए। तो प्योर के लिए क्या है, पॉजिटिव स्टेटेड होना चाहिए, अंडरस्टूड होना चाहिए, रेलिवेंट होना चाहिए, एथिकल भी होना चाहिए और क्लियर के तौर पे बात करते हैं चैलेंजिंग होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि बिल्कुल वॉकिंग ऑन the cake हो कि भी जाके उठा के ले आए, ऐसा भी नहीं होना चाहिए। लीगल होना चाहिए, एनवायरमेंटली साउंड होना चाहिए और एग्रीड होना चाहिए खुद के लिए भी और जिन भी टीम के साथ आप कर रहे हैं उनके लिए भी होना चाहिए और इसको डॉक्यूमेंटेड या रिकॉर्डेड भी होना चाहिए। रबर बैंड मॉडल है जहाँ पे हम यहाँ डिसीज़न ले नहीं पाते कि हमको आगे बढ़ना है लाइफ में या एक डिलेमा है जिसको हम डील नहीं कर पाते हैं कि क्या मुझे इस नौकरी में रहना है, इस business में रहना है या नहीं रहना है, क्या है जिस वजह से मुझे रोक रहा है, क्या रोक रहा है मुझे, उसको भी इस तरीके से देखा जा सकता है। देन फीडबैक मॉडल है, then the family tree model है, जहाँ पर हम इस चीज़ को, कॉन्फ्लिक्ट को किस तरह से देखते हैं और हमें कॉन्टैक्ट्स को अपने कैसे मेंटेन करके रखने हैं या नहीं रखने हैं, या हमें कुछ कॉन्टैक्ट्स ऐसे जिनको कुछ छोड़ना ही बेहतर है, तो उसको भी जान सकते हैं। तो और एक क्वेश्चन है जैसे why you have to be structured to be creative, creative होने के लिए स्ट्रक्चर की क्यों ज़रूरत है, इसको जानने के लिए मॉर्फोलॉजिकल बॉक्स एंड स्कैमर की उन्होंने मॉडल दिया है, जो बहुत खूबसूरती के साथ डिटेल में इस चीज़ को बताया गया है। तो ऐसे ही मॉडल हैं जो हमारी सेल्फ इम्प्रूवमेंट के लिए काम आते हैं। एक मॉडल इसमें बहुत प्यारा सा है जहाँ पे कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन के बारे में बताया गया है, और इस मॉडल के अंदर में हम लोग कॉन्फ्लिक्ट के टाइम पे किस तरह से डील करते हैं उसके बारे में भी इसको बहुत बताया। जैसे कि हमारा स्ट्रेटजीज क्या होती है नॉर्मली, पहली स्ट्रेटजी हम लोग एस्केप कर जाते हैं, वो क्या मेरे लिए सही है या नहीं है, या सामने वाले के लिए सही है नहीं है, उसको भी इसमें एनालिसिस के लिए हम लोग डाल सकते हैं। फाइट करते हैं हम लोग, गिव अप कर जाते हैं हम लोग, हम लोग इवेड रिस्पॉन्सिबिलिटी से भागने की बात करते हैं, हम लोग कॉम्प्रोमाइज़ कर जाते हैं, या हम लोग एक कंसेंसस पे पहुँचें, क्या ये सही है। तो ये सारी स्ट्रेटजीज जब हम लगाते हैं उसको हम इवेल्युएट करते हैं विद क्वेश्चंस, और उन क्वेश्चंस के साथ में हमें देखते हैं कि कौन सी स्ट्रेटजी हमारे लिए किस समय ज़रूरत है, जहाँ पे हम भागने की ज़रूरत है या रिस्पॉन्सिबिलिटी से अलग होने की ज़रूरत है। अगर हमें लगता है कि ये बेस्ट डिसीजन है तो उसको भी हम लोग कर सकते हैं, पर पहले हम ये फिगर आउट करें कि ये इन सब स्ट्रेटजीज में से कौन सी स्ट्रेटजी इस जगह पे, इस समय पे या इस सिचुएशन में हमारे लिए बेस्ट हो सकती थी। सेकेंड, हम देखते हैं कि हम अपने आप को कैसे जानें, कैसे इसको हम लोग खुद के बारे में जान सके कि क्या हमारी खुद की स्ट्रेंथ्स हैं या क्या चीज़ है जो हमारे लिए बेहतर है, अच्छा है, अपीलिंग है, उसको जानने के लिए फ्लो मॉडल इसके अंदर दिया है। देन जो हैरी विंडो अगेन बहुत बहुत पावरफुल मॉडल है, जिसको हम लोग कहीं पर भी अपने ब्लैक स्पॉट्स को जानने के लिए या ऐसे स्पॉट जो ना मुझे दिख रहे हैं ना किसी और को दिख रहे हैं, लेकिन वो रहे हैं, उनको जानने के लिए, या जो मुझे नहीं दिख रहे हैं पर लोगों को दिख रहे हैं, उनको मैं कैसे जानूं, और उसको जानने के बाद में अब मैं अपनी इम्प्रूवमेंट कर सकता हूं। तो ये जो हैरी विंडो के बारे में भी इसके अंदर दिया है। देन म्यूजिक मैट्रिक्स है, देन अनइमेजिनेबल मॉडल है, जहाँ पर कि हम इमेजिनेशंस के भी ऊपर जब हम चले जाते हैं तो उसके बारे में है। तो एक और मॉडल है जो अपने आप को जानने के लिए बहुत बढ़िया मुझे लगा है, जिसको मैं थोड़ा सा डिटेल में बताना चाहूँगा, जो कि उफ अब्लैक मॉडल है, जिसमें कि हम अपने आप को जान सकते हैं। उसमें चार क्वेश्चन है जिसको हम इसमें डील करते हैं। पहला है कि how you see yourself, how you would like to see yourself, how others see you and how other would like to see you. इन चार सवालों का इसके अंदर बहुत अच्छे ढंग से जवाब है, जिसमें कि हम ऑपोजिट डायरेक्शन के जो क्वाड्रेंट्स हैं उनको हम लोग देखते हैं। टीम प्लेयर हो या इंडिविजुअल हो, फॉर्म में हो, कंटेंट हो, ग्लोबल हो, लोकल हो, बॉडी को ज़्यादा इंपॉर्टेंस है या माइंड को ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। इन सबको जानने के लिए कुछ क्वेश्चंस हैं और उनको ज़ीरो टू टेन की रेटिंग में हम देते हुए आ, समझ पाते हैं कि हमारा झुकाव किस तरफ ज़्यादा है और जिस तरफ ज़्यादा है हम हमारे डिसीजंस उस तरफ से ज़्यादा रहते हैं। पर क्या वो रिज़ल्ट मुझे दे रहे हैं नहीं दे रहे? अगर नहीं दे रहे हैं तो मुझे उसे चेंज करके दूसरी डायरेक्शन में भी लेके जाने की ज़रूरत। क्या मुझे जॉब को चेंज करना है या business को चेंज करना है नहीं है, इसको जानने के लिए मॉडल बहुत अच्छे ढंग से मुझे लगता है कि काम करता है। और जो लोग इस डिलेमा में हैं कि मुझे नौकरी को आगे बढ़ाना है या इस business को आगे बढ़ाना है या नहीं बढ़ाना है, वो एक महीना तक इसको प्रैक्टिस करें मॉडल को, तो उनको इसमें एक डिसीज़न की तरफ वो आराम से चले जाएंगे। इसके अंदर में तीन क्वेश्चंस है जिसके ऊपर काम करने की बात करी है, जैसे कि हैव टू है, एबल टू और वांट टू। तो हैव टू के अंदर ये है कि जो भी आपको से एक्सपेक्टेशन आपके ऑर्गेनाइजेशन, आपका सुपरवाइजर्स या आपके क्लाइंट्स आपसे रख रहे हैं, तो वो किस हद तक की आपसे एक्सपेक्टेशंस हैं। क्या एबल टू, क्या आप उन एक्सपेक्टेशंस को पूरा कर पा रहे हैं या नहीं कर पा रहे, या किस हद तक कर पा रहे हैं, तो ज़ीरो टू टेन की रेटिंग के अंदर उनको भी डाल सकते हैं। और वांट टू, क्या ये जो भी एक्सपेक्टेशन है और जो आप फुलफिल कर रहे हो, क्या वो उस डायरेक्शन में है जिस डायरेक्शन में आप अपने आप को देखते हो। तो इन तीन डायमेंशंस में इसको हम एक महीने तक नोट करें कि क्वाड्रेंट किस तरह से बन रहा है, तो वो किस डायरेक्शन में ज़्यादा जा रहा है। तो जहाँ ज़्यादा जा रहा है आप वहाँ से समझ सकते हैं कि आपके जो वांट है वो इस पूरी जॉब से या और इस business से पूरा हो रहा है नहीं हो रहा है। नहीं हो रहा है तो देन यू कैन लीव. और अगर कहीं इस वजह से छोड़ने की ज़रूरत पड़ रही है कि you are not able to fulfil the expectations of the organization और your client, then you need to work on your capability, then you need to work on स्केलिंग अप योर स्किल्स, तो उसको आपको बढ़ाने की ज़रूरत पड़ेगी। सेल्फ को और अच्छे से जानने के लिए एक और मॉडल है जिसमें द मेकिंग ऑफ मॉडल है, जहाँ हम बात करते हैं, हम लोग फ्यूचर को अपने लिए देखते हैं कि हाँ फ्यूचर में हम ऐसा करेंगे, ऐसा हो जाएगा, ये होगा। वहाँ पर इस मॉडल में ये कहा कि नहीं, फ्यूचर को जाने से पहले आपको पास्ट अपना अच्छे से समझने की ज़रूरत है। वहाँ पे कितनी सक्सेसेस आपने रजिस्टर करी है, वहाँ पे आपने कितनी बार अपने गोल्स को सेट किया है और उन गोल्स को आपने पूरा भी किया है, और कितने लोग आपकी जर्नी में अभी तक इन्वॉल्व रहे हैं, और कहाँ पे कितनी बार आपको ऑब्स्टिकल्स आए लाइफ में और उनको आपने बहुत हद तक पूरा किया और आपने सीखा क्या है अपने पास से। जब तक हम इन पांचों सवालों के जवाब नहीं देंगे तब तक हम अपने फ्यूचर को सेट या फ्यूचर के बारे में प्रिडिक्शन नहीं कर सकते हैं। Why it is better not to expect anything, खुद से और दूसरों से या दूसरों के एक्सपेक्टेशंस को अपने पे लादने से, इन सब चीज़ों को से कैसे अवॉइड किया जाए उसका भी मॉडल है। तो इसके अलावा और भी कई ऐसे मॉडल हैं जो मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं हमारी लाइफ को वो टच करते हैं और हमारे अवेयरनेस, खुद के बारे में अवेयरनेस लेके आते हैं। तीसरा सेगमेंट आता है जहाँ पे हम ये कहते हैं कि हम दूसरों को कैसे समझ सकें, और इसमें पहला मॉडल, इसमें स्विस चीज़ मॉडल दिया है, जिसके अंदर हम लोग उनकी मिस्टेक्स को, अपनी मिस्टेक्स को, स्किल्स को अलग-अलग लेवल पे समझते हैं और उनकी स्ट्रेटजीज़ क्या-क्या लग रही हैं उनको समझते हुए हम लोग उनके बारे में जान सकते हैं। नेक्स्ट मॉडल है जो कि मैस्लो का पिरामिड मॉडल है, जो हम लोग समझते हैं हायरार्की मॉडल, जहाँ से कि हम लोग अपने फिजियोलॉजिकल नीड से लेके एस्टीम तक जाते हैं पिरामिड की फॉर्म में। <clears throat> वहाँ इन्होंने इस पिरामिड को उल्टा भी करके समझाने की कोशिश की कि ये तो नीड है, अब उसके साथ में वांट्स भी लिखने की ज़रूरत है कि क्या आप फिजियोलॉजिकल जो ज़रूरतें हैं आपके, अगर वो पूरी हो गई तो अब वहाँ पे आपकी क्या वांट रह गई हैं, अब आप क्या चाहते हैं वहाँ से। और एस्टीम लेवल पे अगर आपके जो कि पिरामिड का टिप है छोटा सा है, लेकिन कहीं ना कहीं एक टाइम बाद वो उसकी रिक्वायरमेंट हमारी जो वांट है वहाँ पे वो बढ़ जाती है। परेटो प्रिंसिपल मॉडल जिसमें 80-20 को हम लोग समझते हैं कि कोई भी आउटपुट है वो 80% आपके एफर्ट मांगता है और 20% अचीवमेंट आती है, या 20% चीज़ें हैं जो हमको 80% रिजल्ट देती हैं। प्रिजनर्स डिलेमा, उन्होंने बताया कि दो प्रिजनर ऐसे हैं या दो चोर हैं या दो क्रिमिनल हैं जिनको पकड़ा जाता है और उनको पकड़ने के बाद में उनको ऑप्शंस दिए जाते हैं। ऑप्शंस ये दिए जाते हैं कि अगर एक जना कोई सच्चाई बोल देता है और वो कन्फेस कर लेता है कि उन्होंने ये क्राइम किया है तो वो बच जाएगा, और दूसरा उसको दस साल की जेल होगी। और सेकंड ऑप्शन उनके लिए है कि अगर दोनों ही नहीं बोलते, कन्फेस नहीं करते, उस केस के अंदर में दोनों को ही दो दो साल की सज़ा होगी। तीसरा मॉडल, तीसरा ऑप्शन ये है कि दोनों ही कन्फेस कर लेते हैं कि हमने ये काम किया है, तो उस केस के अंदर में दोनों को पाँच पाँच साल की जेल होगी। अब ऐसे में उनके पास में ऑप्शंस तो हैं, लेकिन उसके साथ में ट्रस्ट भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो क्या सामने वाले पे वो ब्लाइंड ट्रस्ट कर सकते हैं, क्योंकि ऑप्शन तो उनको अकेले को दिया गया है, उनको नहीं पता सामने वाले को भी ऑप्शन है या नहीं है, प्लस वो एक दूसरे इंटरेक्ट भी नहीं कर पा रहे। तो ऐसा जब ऑप्शन आ रहे हैं और उनके साथ में ट्रस्ट भी बहुत बड़ा फैक्टर है, क्योंकि अगर उन्होंने नहीं बोला लेकिन उनके पार्टनर ने बोल दिया, कन्फेस कर लिया, तो उनको दस साल की जेल होगी। तो इस तरह के डिलेमा में भी लोग रहते हैं कि कहाँ ट्रस्ट करें या कहाँ ट्रस्ट ना करें। तो ये मॉडल अपने आप में बहुत डीपर अंडरस्टैंडिंग सामने वाले की और अपने लिए भी देते हैं कि ट्रस्ट कितना बड़ा फैक्टर है। हाउ टू इम्प्रूव अदर्स, यहाँ से अब शुरू होती है जर्नी जहाँ पर अब हम टीम के अंदर सामने वाले लोगों को, अपने टीम प्लेयर्स को, अपने पार्टनर्स को हम लोग किस तरह से इम्प्रूव कर सकते हैं उसके बारे में ये कि how to turn a group into a team, क्योंकि ग्रुप टीम है जहाँ people are working for each other and they are working towards a single goal, towards one goal. वो कैसे बनाया जाए उसके लिए Wechsler Sibbet team performance model इन्होंने दिया है, जिसके अंदर बहुत ही कंस्ट्रक्टिवली हम इस स्ट्रेटजी को यूज़ कर सकते हैं और एक एक जने का, एक एक टीम प्लेयर को हम लोग अंडरस्टैंड करते हुए उसके बारे में देख सकते हैं, लिख सकते हैं। देन है is your team up to the job, क्या वो सही से काम कर रही है नहीं कर रही, उसके लिए team model, the team model है। uh, इस पूरी किताब को समझने के लिए और इस पर काम करने के लिए एक चीज़ और बहुत डेवलप होती है और वो इनकी जो और किताब है द क्वेश्चन. तो क्वेश्चन बुक के अंदर में भी जहाँ क्वेश्चंस की बात करें, यहाँ एक और बुक है जहाँ पे change your question change your life, तो वहाँ पर क्वेश्चंस को बहुत इंपॉर्टेंस दी गई है, क्योंकि क्वेश्चंस के साथ ही हमारा माइंड बहुत स्ट्रांगली काम करना शुरू होता है। तो इस बुक के अंदर में आपको हर प्रॉब्लम को क्वेश्चन फॉर्म में भी दिया गया है और उन क्वेश्चंस के साथ में उनको आंसर करने के लिए भी आपको एक सेट ऑफ क्वेश्चंस हर मॉडल में आपको दिखेंगे। उन क्वेश्चंस को आप जैसे ही सोचना शुरू करते हो, उस पर काम करना शुरू करते हो, तो आपको आसान हो जाएगा किसी भी तरीके का कोई भी डिसीजन लेने के लिए। तो इस बुक को अगर मैं बात करता हूँ, कंप्लीट मॉडल्स हैं इसके अंदर, इन्हें कोई जजमेंट नहीं दी है कि कौन सा डिसीजन सही है कौन सा डिसीजन गलत है, हर डिसीजन को उन्होंने सही दिया है आपके पर्सपेक्ट के हिसाब से।